दोस्तों आज की वीडियो में बात करूंगा मैं डब्ल्यूटीपी प्लांट के बारे में, जिसको वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बोला जाता है। हर एक इंडस्ट्री में मोस्टली WTP plant use होता है, चाहे वो होटल इंडस्ट्री हो, रेजिडेंशियल साइट हो या फिर कॉमर्शियल बिल्डिंग हो। हमारा जो भी वाटर सोर्स है, चाहे वो बोरवेल हो या बाहर हम टैंकर से पानी लेते हों अपनी इंडस्ट्री में, उसको हम सबसे पहले जो हमारा फायर वाटर टैंक होता है उसके अंदर लेकर के आते हैं और फायर वाटर टैंक से पानी ओवरफ्लो होकर के रॉ वाटर टैंक में गिरता है। दोस्तों ये टैंक सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए दिखा रहा हूँ, बाकी जब आप इंडस्ट्री में जॉब करेंगे या इंडस्ट्री में आप होंगे तो वहाँ आप देखेंगे कि ये टैंक सारे कंक्रीट के बने होते हैं, तो आपने टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल, सिर्फ आपको वीडियो समझना है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल समझना है। अब जो हमारा रॉ वाटर टैंक है, यहाँ से हम पानी को आउट करेंगे एक सक्शन पाइप के ज़रिए और अपने फीड वाटर पंप के इनलेट में लगा देंगे। यहाँ दोस्तों आपको सक्शन पाइप में एक वाई टाइप स्टैनर देखने को और मिलेगा, जिससे हमारा मेंटेनेंस का जो टाइम होता है वो टाइम बच जाता है, क्योंकि जो भी कचरा रहेगा वो स्टैनर में फंस जाएगा और इसे हमें खोल करके रेगुलर क्लीन करना होता है। दोस्तों यहाँ आपने नोटिस किया होगा कि मैंने इसको फीड वाटर पंप बोला। आपकी जानकारी के लिए आपको पता होना चाहिए कि जितनी भी हम इंडस्ट्री में मोटर यूज करते हैं ज़्यादातर स्क्वायरल गेज इंडक्शन मोटर ही होती हैं, लेकिन इनको अलग-अलग नाम दे दिया जाता है इनके यूज के हिसाब से। जैसे दोस्तों हम सम पंप यूज करते हैं अपने एसटीपी प्लांट में, कटर पंप हम यूज करते हैं एसटीपी प्लांट में, तो इनको सबको नाम दे दिया है इनके वर्किंग प्रिंसिपल के हिसाब से। यहाँ आप दोस्तों देख सकते हैं दो फीड वाटर पंप लगी हुई हैं, एनआरबी लगी हुई है, जिनको रॉ वाटर टैंक से पानी की सप्लाई दी गई है। अब जो हमारा पंप से आउटलेट जाएगा ये MGF फिल्टर पर जाएगा। जैसा आप देख सकते हैं ये एक MGF फिल्टर लगा हुआ है। दोस्तों MGF फिल्टर से पानी निकलने के बाद हमारा ACF फिल्टर में जाता है और ACF फिल्टर से पानी निकलने के बाद हमारे Softener में जाता है। तो यहाँ मैं डिटेल में समझाऊंगा आपको कि इन सारे फ़िल्टरों के अंदर क्या भरा हुआ होता है। जैसे हमारा MGF फिल्टर है, इनके अंदर कई सारे ग्रेवल्स की लेयर होती हैं। ग्रेवल्स बोलें तो छोटे-छोटे पत्थर। दोस्तों अंदर की बात समझने से पहले हम बाहर के जो जितने भी इसमें बटरफ्लाई बाल लगे हैं इनको कैसे ऑपरेट करना है वो समझ लेते हैं। यहाँ दोस्तों मैं आपको एक फ़िल्टर के सभी बाल ऑपरेट करके दिखा देता हूँ कि कैसे इनको सर्विस मोड में हमें ऑपरेट करना है। जब बैक वॉश करेंगे उस टाइम कौन-कौन से बॉल ओपन रहेंगे, कौन से बॉल बंद रहेंगे। जब भी दोस्तों आप जॉब करेंगे तो आपकी एक जिम्मेदारी होगी ड्यूटी आते टाइम कि हमारा कौन-कौन सा इक्विपमेंट चल रहा है, वो राउंड लेके प्रॉपर्टी का सब कुछ आपको देखना होता है। अब दोस्तों हमारा फीड वाटर पंप से पानी आउट होने के बाद जैसा मैं एरो से दिखा रहा हूँ MGF फिल्टर के इनलेट तक आ गया। आगे आप देख सकते हैं दोनों बाल अभी क्लोज कंडीशन में हैं। मैं ऊपर वाले बाल को मैनुअली ऑन कर दूंगा और मेरा पानी ऊपर से एंट्री करेगा MGF फिल्टर में।
नीचे से पानी आउट होने के बाद जिधर हमारा ACF फ़िल्टर लगा हुआ है उस साइड वाले वाल को हम ऑन कर देंगे तो हमारा पानी ऊपर से आया और नीचे से आउट होने के बाद ACF में चला गया। यहाँ दोस्तों नोटिस करने वाली बात एक और है, जहाँ से हमने पानी की एंट्री कराई है उस साइड में आपने देखा एक प्रेशर गेज लगा हुआ है। पानी हमारा फ़िल्टर के ज़रिए फ़िल्टर होते हुए नीचे से जब आउट करेगा तो यहाँ भी आप देखेंगे एक प्रेशर गेज लगा होगा आपकी प्रॉपर्टी में या आप जहाँ भी काम कर रहे हैं। तो आपको प्रेशर भी मेजर करना है कि जब हमारे पानी ने एंट्री की थी उस टाइम कितने केजी या कितने पीएसआई का प्रेशर था और जब फ़िल्टर से पानी आउट हुआ तो ये प्रेशर कितना ड्रॉप हो गया। मीन्स जब एक टाइम के बाद इसको बैक वॉश करने की ज़रूरत होती है तो हम प्रेशर देखने के बाद ही बैक वॉश करते हैं। जैसे इधर हमारा चार केजी का प्रेशर जा रहा है एंट्री में और नीचे से जब आउट हुआ तो दो केजी का प्रेशर हो गया। इस हिसाब से हमें पता लग जाएगा कि हमारा फ़िल्टर में चौकेज हो गया और हमें इसको बैक वॉश करने की ज़रूरत है। अभी आप देखेंगे कि बैक वॉश करने के लिए हम ऊपर वाले वाल को ऑफ़ कर देंगे जो सर्विस मोड में ऑन था और नीचे वाले वाल को ऑन कर देंगे। एक बात और ध्यान देना कि जब भी आप किसी वाल को ऑन ऑफ़ करेंगे उस टाइम आपकी मोटर नहीं चलनी चाहिए। आप मोटर को पहले ऑफ़ करेंगे उसके बाद ही वाल को मैनुअली ऑन ऑफ़ करना है। नीचे वाले वाल को मैंने जैसे ही ऑन किया, मेरा पानी जहाँ से एंट्री हो रहा था उस साइड से आते हुए वो नीचे से इन करेगा। और राइट हैंड पर आप देख सकते हैं ACF की तरफ जाने वाला पाइप भी हमने क्लोज कर दिया और नीचे ड्रेन वाला भी पाइप क्लोज कर दिया है। अब पानी हमारा नीचे से MGF फ़िल्टर में जाएगा और ऊपर से आउट होते हुए वो राइट हैंड में जो ऊपर वाला ड्रेन की तरफ वॉल है, इस वॉल को हम मैनुअली ऑन कर देंगे, जिससे हमारा पानी नीचे से एंट्री किया और ऊपर से आउट होके ये ड्रेन हो गया। दोस्तों मल्टीपोर्ट वाल कैसे काम करता है इसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। दोस्तों जो हमारा MGF फ़िल्टर होता है इसको हम प्रेशर सैंड फिल्टर भी बोलते हैं और सारे जितने भी फिल्टर होते हैं इनकी कैपेसिटी लीटर पर हावर्स में होती है। MGF फ़िल्टर लगा करके हम जो पानी के अंदर घुलनशील अशुद्धियाँ हैं, जो भी TSS होते हैं, total suspended solid, physical impurities और जो भी डस्ट पार्टिकल, यहाँ तक कि हम 50 माइक्रोन तक के जितने भी डस्ट पार्टिकल होंगे वो MGF फ़िल्टर से रिमूव कर देंगे। MGF फ़िल्टर से पानी निकलने के बाद हमारे ACF फ़िल्टर में जाएगा और ACF फ़िल्टर के जितने भी बाल लगे हुए हैं उनका भी वर्किंग प्रिंसिपल सेम है जैसे मैंने MGF फ़िल्टर में बताया। यहाँ आपकी जानकारी के लिए एक बात और बता दूँ कि जो हमारा पानी होता है इसको चार कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है। फर्स्ट नंबर पे आपका डिस्टिल वाटर आता है, जो हम बैटरी में पानी यूज करते हैं वो भी डिस्टिल वाटर होता है, जिसको हिंदी में आसुत जल बोलते हैं। और दूसरे नंबर पे हमारा सॉफ्ट वाटर आता है। सॉफ्ट वाटर को मृदु जल बोलते हैं, जो आप बिसलेरी का पानी पीते हैं ये सॉफ्ट वाटर है। और तीन नंबर पे हमारा कठोर जल जिसको हार्ड वाटर कहते हैं। और चौथे नंबर पे आपका हैवी वाटर हो गया जिसको भारी जल कहते हैं।
दोस्तों, मार्केट से जब भी आप पीने के लिए पानी ख़रीदते हैं तो आप देखते हैं कि इतने ज़्यादा ब्रांड हैं, आपको ये पता नहीं लग पाता कि कौन सा ब्रांड लोकल है और कौन सा ओरिजिनल है। ये क्वेश्चन आपको इंटरव्यू में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूँ। जितने भी ब्रांड होते हैं उनको गवर्नमेंट एक हॉलमार्क देती है जिसको isi बोलते हैं, जैसा आप देख सकते हैं। यहाँ दोस्तों मैं आपको एक हॉलमार्क को वेरीफाई करना बता रहा हूँ। हॉलमार्क से नीचे आप देखेंगे सी एम ऑब्लिक एल करके एक डिजिट लिखी हुई है जिसमें बानवे सतासी चार सौ पचानवे, आप जो पचानवे नंबर है लास्ट के दो डिजिट, इन दो डिजिट को छोड़ करके जितने भी आगे के डिजिट हैं इनमें वन टू थ्री फोर से मल्टीप्लाई करके सबको सम करते हैं तो जो लास्ट डिजिट होती है ये आता है। जैसे मैंने चार में एक से मल्टीप्लाई करा, सात में दो से, आठ में तीन से, दो में चार से और नौ में पाँच से, और इन सबको मैंने जब सम किया तो मेरा नाइन्टी फाइव आ गया। ऐसे करके हम होल मार्क को वेरीफाई कर सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, हम हर होल मार्क को ऐसे ही वेरीफाई कर सकते हैं किसी भी ब्रांड या किसी भी इक्विपमेंट को ख़रीदते समय। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। अगली वीडियो में मैं Softener में साल्ट कैसे चार्ज करते हैं और प्रॉपर प्रैक्टिकली आपको वीडियो दिखाऊँ।